हमारे विभिन ज्यान वर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें जैमा इंद्राक्षी इंद्राक्षी धाम में दश्चु को आप सभी का महार्दिक स्वागत करते हैं आज के दिन जिन जात्कों का जनम दिवस है मेरी जैनिवर्सरी है उन सभी को हमारी तरफ से बहुत-बहुत शुब कामना है आज का पंचान साथ दिसंबर सन दोहजार बीस दिन सौमवार मार्शीस करशन पक्स संबन दोहजार सत्तर तिथी आज सब्तमी है नक्षत त्रमगा है राहु काल साड़े सास से नो दिशा सूर पूर्व दिशा आज हम अपने सभी सादकों से भगवती पितांबरा की बात करना चाते हैं बगला मुखी सादना बगला मुखी सादना में कुछ लोगों के अंद्विस्वास हैं जिने हम आज दूर करेंगे जैसे बहुत लोग डरते हैं कि बगला मुखी की सादना बहुत तिक्षण होती है बगला मुखी की सादना से बहुत नुकसान हो जाता है तो आज कुछ ऐसे ही सादना के तथ्यों पर हम आपको जानकारी देना चाते हैं और आपका दिहान केंद्रित करना चाते हैं बगला मुखी की साधना बहुत अच्छी साधना है बगला मुखी मा की साधना तवरित फल देनी वाली साधना है लेकिन अच्छे से आपको मंत्र विधी आती हो अच्छे से आपने किसी से मंत्र गरहन किया हो और बहुत ही तोर तरीके के साथ नियम सहियम के साथ आप अपनी भगवती बगला मुखी की साधना को कर रहे हूं निश्यत फल मिलेगा अच्छा फल मिलेगा अब यहां जानिये एक गलती हम हमेशा मापितांबरा की साधना को यह समझ लेते हैं कि यह हमेशा दूसरों को कश्ट देने वाली साधना है यह हमेशा जिसके लिए भी हम चाहेंग उसके उपर ये असर करती है, उसको हमारा दास मना देती है, ये सादना जिसके लिए हम करते हैं, उसे हम दवा सकते हैं, उसका हम दमन कर सकते हैं, ऐसी बाते बहुत लोगों के मन में आती हैं, इसमें कोई शक नहीं है, कि ये सादना सत्रों का विनाश करती है, ये सादना सत्र आप से कोछ जोडने वाला हूँ इस एपिसोड में आपको बहुत ध्यान से जानी पढ़ेंगे आज की बाते किन सत्रों का यह विनाश करती है सत्रू तो हमारे अंदर में हैं काम है क्रोध है लोब है मो है तो इन सत्रों का भी ये विनाश करती है भगवती की साथ था समझें अब आपने सोचा कि पडोसी से जगडा हो गया किसी चीज़ के ओपर और बैठ जाएं हम माला लेकर के ओम हिलिम मगला मुकी सर्वदुष्टानाम वाचा मुकंपदम नहीं साथ ना आप क्या सोच रहें कि आप दस दिन माला गिने और पडोसी को आप बरबाद कर दें क्या ऐसा हो सकता है यह आपकी भूल है यह आपकी अज्ञानता क्यों साब अज्ञानता क्यों है जवाब दीजिए सर्माजी आईए सुनते हैं जवाब देते हैं कौन है वो मापितम ब्रा कौन है आपका अंसर आया दसन महाविद्याव में एक महाविद्या है जिनका नाम है बगला मुखी हाँ म कुन है वो माँ है माँ बगला मुखी माँ है ना तो माँ तो सब की है वो आपके पडोसी की भी है आपकी भी है और आपके शत्रु की भी है आपके प्रम शत्रु के भी है आपके हितेशी की भी है सब की माँ है वो तो एक माँ कैसे चाहेगी कि एक बच्चे की इंगली काट द बोलो एक मा कैसे चाहेगी हम भी किसी के पिता है हम कैसे अपने बच्चों में बात कर सकते हैं किसाब एक बच्चे को सब कुछ दे दे एक को कुछ ना दे आप बात की बात छोड़ दीजिए आप मन में सोच रहे हैं कई बार ऐसा होता है आप बात छोड़ दीजिए आप बात पर आईये, मा की बात कर रहा है, पिता की बात नहीं कर रहा है, मा एक बच्चे को अगर एक रोटी देती है, तो दूसरे को दो कब देती है, एक बच्चे एक रोटी ही खाता है, तो एक देती है, और एक बच्चे का एक रोटी में पेट नहीं भरता है, तो उसे पता है, कि इ मेरा बच्चा दो रोटियों में पेट भरता है तो उसे दो देती है समझे माँ जैसा बच्चा है जैसी उसकी खुशिया है जैसी उस बच्चे की चाहत है जैसी उसकी जरूरत है माँ उस जरूरत को पूरा करती है तो ऐसे ही मेरे साद को कदापी इस मोह में इस कच्चे लालश में मत आ जाना कि मैं बगला मुखी का मंतर बढ़के किसी का विनाश कर दूँ ये गलत सोच है ये गलत बात है ऐसा मत सोचना क्यों? जितनी माँ वो आपकी है इतनी माँ वो उसकी भी है भगवती की कोई ऐसी महती कृपा हुई है जो ये सब्जेक्ट लेने को हमारा अचानक मन हुआ और आप से हम बाते कर रहे हैं भगवती जब चाहती है तब ही बुलवाती है हमने ये बात देखी है अब कब दबन करती है शत्रू का? वास्तम में है हकीकत में आपका वो शत्रू है कैसे? के बहुत पीड़ा देता है आपको हर बात में आपको पीड़ा देता है आपकी कोई गल्ती नहीं है गल्ती उसने की है एक लाख आदमी सभी बोल रहे हैं कि भी इस व्यक्टी ने गल्ती की है एक व्यक्ति गलमत हो सकता है, एक हजार गलमत नहीं हो सकते कि गलती भी उसह की है, कि हैते है न, चोरी और उपर से सीना जोरी है उस व्यक्ती ने बहुत बड़ी गलती किये, बहुत कश्ठ दै आपको और जब नाक पानी ना, नाक से उपर आ गया तब आपका मन हुआ के साब अब हम भगवती की शरण में जाएं हम अपना बचाओ करें हमने माला उठाई हमने किसी भी आचारिय जी से अच्छे से मंत्र विद्या सीखी साधना सीखी और हम साधना में लग गए लेकिन हमारा बाल मन हमारा ऐसा मन कि हम साधना में भी भगवती से क्या कह रहे है कि हे मा आप हमें हमारे सत्रों से बचाएं विनाश ना करें समझे बात को विनाश ना करें आप हमें हमारे सत्रों से बचाएं बास हम विनाश की बात नहीं कर रहे हम अपने बचाओ की बात कर रहे और अपना बचाओ धर्म कहता है जो अपना बचाओ नहीं कर सकता वो किसका बचाओ करेगा अपना बचाओ करना चाहिए अपना बचाओ करना आएगा तब हमें दूसरों का बचाओ करना आएगा हमने भगवती से प्रातने की अब भगवती वसंद्रा है भगवती रितंब्रा है पितंब्रा है भगवती करुणा मई है प्रसंद हो गई है और उन्हें देखो देखो मेरा वालक मुझसे क्या मांग रहा है जबकि इसे पता है कि उसने गलती किया है लेकि फिर भी मेरा वालक क्या मांग रहा है तो भगवती क्या करती है भगवती आपके बल को बढ़ा देती है भगवती आपके और ग्यान को विस्तारित करती चली जाती है भगवती और आपके जीवन में आनंद प्रदान करती चली जाती है और जो व्यक्ति गलत है आपका शत्रू है उसके मन में ऐसा महोड आलती हैं कि वो व्यक्ति आपका मित्र बनने के लिए आतुर हो जाता है अहीत उसका भी नहीं करती है वो व्यक्ति आपका मित्र बनने के लिए आतुर हो जाता है लालेत हो जाता है और एक दिन कई बार ऐसे होता भी है कि वो व्यक्ति शमा मागता है अरे भाई साथ बहुत बड़ी गलती होई आप हमें शमा करें भूरे समाज के सांबने वो माफ़े मागने को अतियार हो जाता ऐसा भगवती करती है और इसी के साथ साथ उस व्यक्ति के अंदर जो बुरी परवत्या है उन प्रवत्यों का वो बिनाश करती है अब ये तो भगवती ने कर दिया अब उस व्यक्ति के जो ग्रह हैं वो देखते हैं कि साथ ये तो बड़ा दुष्ट है इन बिट्वीन ही ग्रह भी उसे दबा लेते हैं समाज से उसका रुत्वा गिरने लगता है उपर से ग्रह दबा लेते हैं उपर से ग्रह ने दबाया समाज से रुत्वा गिरा अपनी आदस से वो बाजनी आता करीब करीब कई बार एक दिन वो व्यक्ति पतन के गगार पर चला जाता है भगवान श्री कृष्ण खड़े थे पांड़वों के साथ भी वी कोरबवों के साथ सब को समझारा रहे थ zm लेकिन जब कोरब मांने को ही त्यार नहीं हुए कौन खड़े थे भागवान Brichuk Нам खड़े थे हैं मानने को त्यार नहीं क्या हुआ है भागवान किसकी जानता था जो आज भी वह साधनाएं लुप्त है रावण की ऐसी प्रमपरिक साधनाव को रावण जानता था जो आज लुप्त प्राय है रावण सहीता जिसके उपर रची जा चुकी है है ना रावण इतना विद्वान होते हुए रावण भगवान शिव का अनन्य भक्त था कि अपना शीष काट करके नवादे भगवान शंभू को लेकिन जब उसमें बुराई पन पी तो भगवान उ छोड़ दिया उसका और वही रावण जिसने इतने दुरलब इस्तोत्र की रचना की हूँ आपने सबने देखा है ना किस प्रकार से पढ़ते हैं आप अखर्व सर्व मंगला कला कदम मंजरी रस्प्रवाह मादूरी विर्जम बणा मदुरवतम है ना तो ऐसे ऐसे रावण विद्वान था लेकिन विद्वन ता धर ही रह गई तो कहने का भाव कि भगवान हमसे ज्यादा हमसे ज्यादा क्या तुल्ला ही नहीं है अतुल्ली है हम जितना हम ज्यादे से ज्यादा चाहते ना भगवान से हम किसी का बुरा कराले नहीं हो सकता तो क्या रावण ने भग बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी मेरे साथ को है ना इसलिए आप थोड़े में ज्यादा समझे तो बगला मुखी साधना के प्रती गलत फहमी निकाल दें आप कैसाब मैं बगला मुखी साधना कर रहा हूं तो मैं सब का नास कर दूँगा cub 카 ay thubca विनास कर दूँगा यह साधना दूसरों करती नहीं साभ कि ये तो बहुत सुन्दर साधना है, ये तो बहुत अच्छी साधना है, दसम महविद्याओं में शुरमौर साधना है, बहुत प्यारी साधना है, आप कभी MP जाईए, आप जाईए भवानी दतिया में देखो, महरानी के ठाट देखे आप, कैसे भगवती विराजती हैं, तो आ आप बहुत सारी चीजें अच्छे से सोच समझ के किया करें, आज का ये मेरा जो मैंने बोला, ये भगवती ने बुलवाया हमसे, हमने नहीं बोला, तो किसी भी साधना के परती, ऐसे बहुत लोग धर्म को बद्दाम कर देती है, कि अरे आपके धर्म में आपकी तो ऐसी साधना हैं, आप लोगों का विनाश करवाते हैं, नहीं साब, किसने का आप से, तो इस प्रकार की आप कही बार वीडियो सुन लेते होंगे, नहीं कहां से, ऐसी चीज़े आप सुन लेते हो, तो भई मैं इन सब चीजों में आपका समर्थन नहीं कर सकता, इसलिए कही बार ऐसे लोग हम से भी मिलने आ जाते हैं, कि सर्माजी हम हमें किसी का विनाश करना है, या हमें ऐसा कुछ सोचना है, या हमारा शत्र नहीं साब, हम इसका काबिल नहीं है, हम तो आपको वह मंत्र दे सकते हैं, हम तो आपको वह साधना दे सकते हैं, जो साधना आपका बचाओ करे, आपकी सुरक्षा करे, और किसी का अहित ना करे, तो भगवान बहुत महाग्यानी है, महापंडित्य है भगवान, और भगवान विद्वन्ता को जरम देते हैं, हम चला की संसार से कर सकते हैं, लेकिन हम चला की भगवान से नहीं कर सकते हैं, आज आपको इतने समझाना था, आए आज की ध्यान साधना में जुड़ते हैं, आत्मा त्वंगिर्जा मती सैचरा प्राणा सरीरं ग्रियं पूजा ते विसयोप भोग रचना निद्रासमा जिस्ति दे संचारा पदयो प्रदक्षण विरे स्रोत्राणि सर्वागिरो यद्यात कर्म करोमित दखिलं संभोस्तवार आधनं चंद्रोद वाजित सेखरे स्मरहरे गंगाधरे संकरे सरपे भूशित कंठकर्ण विवरे नेत्रोत्वे स्वानरे दन्ते त्वक्रित सुन्दराम वर्दरे त्रेलोक्य सारे हरे मोक्षार्तिम कुरुचित व्रिट्यम चलं मन्ने स्थुकिम कर्मवे वन्दे देव उमापतिम सुरुगुरुम् वन्दे जगात कारणं वन्दे पन्नग भूशनं रिगदारं वन्दे पजो नामपतिम् वन्दे सूर्य ससांक वन्निनयनाम वन्दे मुकुंदा प्रियं वन्दे वक्त जनस्रयं चवर्दाम् वन्दे सिवं संकरं ओमकरपूर गुरं करुणा वतारं संसार शारं बुज केंडर आरं सदा वशन्तम विद्यार विन्दे बवं भवानी सैतं नमामी बवं भवानी सैतं नमामी अबच बना लें ध्यान करें शिव शंकर का शिरवाद हम सब के ओपर बरस रहा है ओम बोलते हूं नेतर खोले समाने हो जाएं देखो दर्शकों बहुत सारी चीज़ें आपके साथ चलती रहती हैं और अब जैसे ओनलाइन का सिलसिला है तो सबसे पहले तो हम दिख्षा का सिलसिला परारम करने वाले हैं कि सबसे पहले दिख्षा दी जाए और दिख्षा में भी हम फिर आपको चेताते हैं समझाते हैं आपसे अनुग्रह करते हैं कि किसी कोतूलवत आप हमसे न जूने अगर आपके मन में कहीं कोई समर्पन भावना है गुरु शिष्य की भावना है जीवन में कुछ पढ़ना चाते हैं सीखना चाते हैं तो उनी शिष्यों का हम आदर करते हैं और वो शिष्य का हम स्वागत करते हैं ऐसे ही सिस्टियों कि हमको तलाश है और अवश्रक्ता है तो कुछ दिन में सिग्र से सिग्र हम दिख्षा का कारे करम बताएंगे कैसे होगा तब आप सारी चीजे सुन लेना जैमा इंद्राक्षी किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से नोट शिवर में भाग लेने हैं तू एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुभा दस वजे से शाम छे बजे तर हमारे विभिन ज्यान बर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक ज्यानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें